अब आगाई हम अपने अपने कम लेटडूक की स्क्रीन पर मैं आपको बताता हूं सबसे पहले में अपने अकाउंट पर लेकर सबता हूं आपको यह मैरा अपक OlGs करते हैं फिर से मेप लिए लॉगँ हैं पर ल करते हैं जिसे आपको लाउप प्रूम केई हैं यह आगा है में अपनी मिशो सेलर प्लेटफोर्म पर उसके बाद में यह देखें जीमेल और यह लोग इन कर लेता है यह हमारा अकाउंट लोग इन हो गया यह देखे लिए लोग इन के बाद आपको दिखेंगे कि क्या ओर्डर आ रहे हैं और कितना टाइम है और क्या अर्ण यह देखो आपको रेडी टू शिप में 68 ओर्डर अभी दिख रहे होंगे और स्रीकुलाब इंटरनेशनल आपको दिख रहा होगा फरम का नाम है आप गूगल पर जाकर सर्च कर सकते हैं आपको इसली मिल जाएगा सर्च फर्ष्ट फर्ष्ट मेरा ही आएगा जितने भी प पेंडिंग में देखो अभी 14 ओर्डर उसके बाद में आ चुके हैं अग्याट की बात करें तो मेरे को ज्यादा ज्यादा 12 मेशनल देखी हो चुके हैं तो सुरू में 12 मेने अट अहीं दिवाली पिछली दिवाली के आज पास ओर ग्रोथ हुई थी उसके बाद कंटेशनल आपको विश्वास हो जाएगा कि मैं आराम से कमा रहा हूं और मेरा जो भी खर्चा है वो मैं आसानी से चला सकता हूं देख लिए आट लाग सी अजार रुपर के सम्थिंग कुछ मेरा पेमेंट आ चुका है यह कमाई के बात हो गई ओर्डर में आपको दिखा दिया और अब बात करते हैं सिधा मेजर पॉइंट में आते हैं कि आपको क्यों करना चाहिए और आपके लिए पार्ट टाइम और एक अच्छी अर्णिंग कैसे हो सकती है तो देखिए यहां इस वीडियो को वही लोग देख रहे हैं जो कि किसी ना किसी काम में अभी उलजे पड़े हैं और उनको एक income of source भी जाई है तो basically उनके लिए यह वीडियो है और आप देखिए online आज के समय में online क्यों ज़रूरी है और आपके लिए best option कैसे रहेगा क्योंकि मैंने भी बहुत सारे तरीके अपना है online earning के लिए इससे पहले कि कहीं ना कहीं से earning हो जाए और मेरा खर्ट चतल को मिला और उसके बाद में यह काम समझ में और खुद किया तो धिर धिर अब कोई दिक्कत वाली बात नहीं आसानी से खर्टा चलता है ज्यादा ज्यादा एक दो गुंटे का दिन में काम रहता है और आराम से अपना काम चल रहा है तो आपके लिए क्यों बैस्ट रहेगा अपना glow road ये खुद अपना sale product नहीं करते ये प्लेटफर्म प्रोवाइड करते हैं sellers को हमारे जैसे लोगों को जो कि आते हैं अपने प्लेट्ट करते हैं और एक ही जो जितने भी Amazon और येई के समय में अपने Amazon और येक मेडियेटर का गाम करते है तो अब भी के समय में e-commerce platform बहुत सारे हैं लेकिन सबसे आदा अब ट्रेंडिंग में चल रहे हैं Amazon Flipkart Glow Road इन में मैं अगर दो को फ़स्ट रखूंगा तो फिल्पकार्ट Amazon फोड़ा सा मलब एक ब्रेंड के रूप में मीशो थोड़ा सा भी चल रहे हैं लेकिन मीशो ओडर की लिहाद से अभी सबसे बैस्त है मेरे और सबसे आदा मीशो पर इसटाट किया । फिल्पकार्ट और Amazon पर वह सेलर पहले से बने वे अभी थोड़ा इन पर उठना मुश्किल हो गया है इन पर भी ओर्डर्स आन लग जाते हैं लेकिन उतने इतने मीशो पर आएंगे तो मैं बताता हूं यह हो गए प्लेटफों और अब आते हैं मीशो पर मैंने बारह मैंने पहले काम स्टार्ट किया था और आज आप देख सकते हैं शुरू में देग तो आज के समय में और भी आसान हो गया तो मान के चलता हैं शुरू में ओडर नहीं लेकिन दूसरे तीसरे महिने अभी दिवाली है तो अच्छा मुखा है कि अभी सेल स्टार्ट की जाए अकाउंट बना लिया जाए और सेलिंग स्टार्ट की जाए इन्वेस्टमेंट की ब पांच से दस ओडर आने लग जाए यह क्यों मैं बता रहा हूं कि इतने आने लग जाएंगे देखो एक नॉर्मल शॉप होती है वो भी दुकानदार एक किराने के अलावा कोई प्रोडेक्ट जैसे कपड़ बेचने वाला हो गया और भी कोई आइटम बेचने वाला हो गया एक से दो चीजे दिन में आसानी से बेच सकता है वो एरिया में ऐसा कर सकता है तो यह हो गई ओल इंडिया की बारत एक सो तीस करोड लोग है एक सो तीस करोड में दस से ओडर मिनिममम बात है या फिर कोई बड़ी बात है आप खुद सोच सकते हैं आपको एकमर्स जो साइट्स हैं उनके आप डाउनलोड देखेंगे तो उन मिलियंस में है यानि उन पर कस्टमर तो हैं तो दस लोगों ने भी आपका आइटम देख लिया और पर्चेस कर लिया तो आपके लिए अपना खर्चा चलाने के लिए सफिशियंट है कैसे मैं बताता हूं एक उडर पे हमारी जो बच्चत होती है वो सोच से 120 रुप होती है खर्चा काड़ पीट के आप मानलो 70-80 रुब है ये भी मत मानलो आप 50 रुप होता है पेकिंग का हो गया लेबल का हो गया अपना जो भी खर्चा है वो मानलो 50 रुप है आपके बच गए 10 इंटू 50 500 500 तीस दिन के कितने होए 1500 तीस दिन के सोरी 15 सो नहींगे 15,000 होंगे ठीक है 15,000 ये कमाई रुकने वाली नहीं है क्योंकि 300 दिन ओडर आते हैं इसमें कोई संडे नहीं होता कोई ओफ नहीं होता 15,000 पे आपकी इंकम होगी मेरे असाब से मैं लाकों की बात नहीं करता ना मैं आप उसे प्रोमिस करता है कि आप लाकों कमा लोगे 15,000 पे एक खर्चा चलाने के लिए मेरे साब से सफिशेंट है क्योंकि इंडिया में क्या है 10-12,000 पे की जोब के लिए लोग काम करते हैं 8-10 गंटे जिनमें कि यह पार्ट टाइम नहीं 8-10 गंटे काम करना ही पड़ेगा लेकिन यहां पर मैं आपको फुली फ्रीडम है कि आप एक से दो गंटे का आपका काम होगा और आप आसानी से सब कुछ मैनेज कर सकते हो अब इंवेस्टिंग कर लोगों को लग रहा होगा कि बहुत ज्यादा इंवेस्टिंग है बहुत मतलब रखना पड़ेगा तो मैं आपको बता देता हूं कि क्या रखना पड़ेगा क्या नहीं रखना पड़ेगा तीन चीज़ें इसमें इंप्रोटेंट होगी ऐसे स्रीज के तोड़ पर पहली बात PC दूसरी बात प्रिंटर और तीसर इसे क्या ओडर आये हैं प्रिंटर शुरू में ना लाओ तो बहुत अच्छी बात है दो और पर प्रिंट के लगेंगे किसी भी दुकान पर से निकलवा सकते हो और एक दो मैने या दो-चार मैने इसी से काम चला हो तो मेरी तो सजेशन यहीं कि इसी से काम चला है कि मैंने इसी से काम चला है बिना पी-सी और बिना प्रिंटर श्टोक की बात करें या तो कोई रिलेटिव प्रोडेक्ट बनाता हो तो उससे कॉंट्रक्ट कर लीजिए जैसे ओडर राए वैसे लिए यह क्या 2-3,000 रुपे का श्टोक रख लिजिए तो इसमें कोई बड़ी बात न में लाकर टोटल खर्चा अपना बेठेगा 5,000 रुपे में आपका काम स्टार्ट हो जाएगा जिसमें आपका धाई से 3,000 रुपे आपके लगेंगे आपके जो डोकुमेंट्स रेडि कराने में या अकाउंट रेडि कराने में इसमें कि आपका GST हो गया प्लस तो देख लिजिए आपने कितना इंवेस्टमेंट्स लगेगा और आपको लग रहा होगा कि ज्यादा इनवेस्टमेंट्स होगी या मैं 68 ओडर से तो मेरे पास कुछ ज्यादा ही श्टोक होगा या मैं बहुत समय लगाता हूं तो एक वीडियो आपको लिंक में करना तो आप भी कर सकते हैं तो वीडियो आप देख लेना और वीडियो अच्छी लग्यों तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अकाउंट से रिलेटिव कोई भी इनफोर्मेशन अब आपको जरूत है तो आप कमेंट बोक्स में कमेंट कर दीजिए तो आपको वीडियो में आज के लिए ठेंक यूए